रीवा से सगाई के लिए तैयार होगा ईशान, आ जाएगा ट्विस्ट। गुम है किसी के प्यार में दिखाया जाएगा कि ईशान सूर्य प्रकाश के स्वागत की तैयारियाँ करेगा। ईशान को चाय देखकर सभी की याद आ जाएगी। सूर्य प्रकाश सभी से मिलने आएँगे। सभी उन्हें देखकर चौंक जाएगी। सभी बोलेगी कि वह उनकी फ़ैन है और सारे पॉडकास्ट सुनती है। वह सभी से कुछ सवाल पूछकर टेस्ट लेंगे। वह सभी को 10 मिनट में 20 सवाल हल करने के लिए कहेंगे। कॉलेज का फ़ंक्शन देखकर सारे बच्चे सभी की चाय की दुकान पर चले जाएँगे। राव साहब और निशिकांत हैरान होंगे। सूर्य प्रकाश सभी को गाड़ी की चाबी नहीं देंगे और ट्रैफ़िक हटाने के लिए कहेंगे। सभी कोशिश करेगी तो सूर्य प्रकाश गाड़ी पर बैठ जाएँगे। वह सभी से सवाल करेंगे और वह जवाब देती जाएगी। इधर ईशान को सभी की याद आएगी और वह रोएगा। निशिकांत ईशान से कहेगा कि सारे स्टूडेंट्स चले गए। सभी को बिना चाबी की गाड़ी हटानी होगी। पीछे से लोग चिल्ला रहे होंगे और सभी जवाब देती जाएगी। सभी दिमाग चलाएगी और सारे स्टूडेंट्स को चाय पर डिस्काउंट देगी। भीड़ छंट जाएगी। सभी जवाब देती जाएगी और ट्रैफ़िक क्लियर करती जाएगी। कॉलेज वालों को पता चलेगा कि सभी ने डिस्काउंट दिया है। ईशान और निशिकांत गुस्से में वहाँ जाएँगे। सूर्य प्रकाश सभी से इम्प्रेस हो जाएगा। वह सभी की दुकान में चाय बनाएँगे और सभी की तारीफ़ सबके सामने तारीफ़ करेंगे। वह अपनी कहानी सुनाएँगे कि आटे की चक्की पर काम करने के साथ पढ़ाई करते थे। वह सभी के साथ सेल्फी लेंगे। राव साहब, निशिकांत और ईशान देखते रह जाएँगे। यशवंत कहेगा कि सभी ने तिकड़म चलाकर ये प्रोग्राम खराब कर दिया। वह कहेगा कि उसे मिलने वाली आधी पेमेंट सभी को दे दे। यशवंत ईशान के कान भरेगा। उसे लगेगा कि सभी ने जानबूझकर किया है। ईशान सभी पर गुस्सा करेगा और पूछेगा कि कितने पैसे चाहिए उसे। सभी चौंकेगी तो कहेगा कि वह नाटक न करे। अक्का साहिब ईशान और रीवा को अंगूठी देकर कहेंगी कि वे अपनी नई ज़िंदगी की शुरुआत करें। ईशान को सभी की याद आने लगेगी। ईशान बोलेगा कि वह रीवा के साथ नई शुरुआत के लिए तैयार है। सभी डिवोर्स के पेपर्स पर साइन कर देगी। ईशान अंगूठी पहनाने चलेगा तभी ईशान के पास फोन जाएगा कि हरिणी को होश आ गया है। ईशान हॉस्पिटल पहुंचेगा, वहाँ सभी उससे टकरा जाएगी। सभी के लिए जागा ईशान का प्यार। प्रीकैप में दिखाया जाएगा कि सभी की दुकान में आग लग जाएगी। ईशान जान पर खेलकर सभी के पैसे और उसके आए बाबा के पैसे बचा लेगा। रीवा परेशान हो जाएगी कि ईशान का वही हाथ जल गया जिसमें अंगूठी पहननी थी।
फ़िलहाल आपकी क्या राय है इस खबर के बारे में, हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएँ। साथ ही अगर आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।